नमस्कार प्यारे बच्चों। बेटा, कल हमने पढ़ा था कि किस तरह से पंडित जी को ऐसा लगा कि उनका धर्म भ्रष्ट हो गया है, जिसको सुनकर फिर उनकी पत्नी ने खाट को भी तोड़ दिया और खाना भी सारा गिरा दिया, कढ़ाई भी फेंक दी, है ना, सारा भोजन फेंक दिया। तो उसके बाद हम आज आगे पढ़ेंगे। पत्नी ने कहा, जब पंडित जी ने उनसे फूलों का हार मंगवाया, तब पत्नी ने कहा कि मैंने उसे भी फेंक दिया, उस हार को माली शूद्र ने बनाया था। ठीक है, शूद्र यानी कि जो माली की जाति है उसको बताया गया है। ठीक है, पंडित जी फिर चीख कर बोले, सभी चीज़ों को आग लगा दो, घर में कुछ बचा भी है या नहीं? पंडित जी ने चीख कर कहा कि सब चीज़ों को आग लगा दो, क्योंकि उनकी पत्नी क्या कर रही थी, सब चीज़ों को तोड़ रही थी, फेंक रही थी। तो उन्होंने कहा कि घर में कुछ बचा भी है या नहीं? पत्नी ने कहा हाँ, यह घर ही बचा हुआ है, इसे अभी तोड़ना शेष है। उन्होंने कहा कि यह घर ही बचा हुआ है, लेकिन अभी इसको तोड़ना शेष है, क्योंकि इसे भी पिछड़ी जाति के मजदूरों ने बनाया है। अब पंडित जी के पास कोई उत्तर नहीं था, उनकी अकल ठिकाने, उनकी अकल भी ठिकाने आ गई थी। इस प्रकार पंडिताइन ने पंडित जी को ठीक प्रकार से समझा दिया कि समाज में कोई छोटा बड़ा छूत अछूत नहीं होता, सभी एक दूसरे के सहयोग से ही काम करते हैं, इसी से समाज आगे बढ़ता है। सामाजिक समरसता के लिए यह एक अनूठा उदाहरण है। बेटा, अब हमें भी यही समझना है कि संसार में कोई भी छोटा बड़ा छूत अछूत नहीं होता, हमें किसी से भी घृणा करने की ज़रूरत नहीं है, हम सभी एक समान हैं और हमें एक दूसरे को सहयोग हमेशा देते रहना चाहिए। ठीक है बेटा, तो अब एक बार फिर से आप ये सारा का सारा लेसन आपने दोबारा अच्छे से पढ़ना है और जो वो नाटक दिखाया था बेटा मैंने आपको, वो भी आपने अच्छे से समझना है। और इसी प्रकार से आप अपने भाई बहन के साथ अगर मिलजुल कर इस कहानी से जुड़ा नाटक बना सकते हो तो ज़रूर बनाकर मुझे भेजें। ठीक है बेटा।